हेलो, गुड इवनिंग। स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel SS classes by Sunita Singh में। मैं हूं सुनीता सिंह। तो चलिए आज हम लोग पढ़ेंगे रेडियो सक्रियता यानी radioactivity for general competition, for all general competition. आप किसी भी जनरल कंपटीशन में बैठने वाले हैं, किसी भी प्रकार का हो, मैट्रिक बेसिस का हो, इंटर बेसिस का हो, ग्रेजुएशन का हो, ग्रेजुएशन बेस्ड हो, किसी भी तरह का हो, सभी में Radioactivity से क्वेश्चन आने के चांसेस होते हैं। और जनरली जो थोड़ा सा न्यूमेरिकल टाइप का क्वेश्चन होता है उसमें बच्चे गलत कर जाते हैं, तो उस गलती को नहीं किया जाए और सही तरीके से आप अपना मार्क्स गेन कर सकें, तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप पूरी वीडियो को देखें। आज मैं वीडियो का पार्ट वन दूंगी, इसके बाद और एक दो पार्ट आएगा इसका। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि जब वीडियो डाला जाए तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। ठीक है, तो देखिए Radioactivity पढ़ने के लिए बस स्टार्टिंग फेज में ही आपको एक स्टोरी की तरह समझ लेना है कि Radioactivity की खोज किसी ने जानबूझकर नहीं की थी या एक्सपेरिमेंट ऐसा नहीं था कि उस एक्सपेरिमेंट को किया जा रहा था और तब इसकी खोज हुई, ऐसा नहीं था। ये एक एक्सीडेंटल खोज है जो हेनरी हेनरी बेकरल के थ्रू हुआ। हेनरी बेकरल ने यूरेनियम को रख दिया था काले कागज़ में लपेट के फोटोग्राफिक प्लेट पर, और कुछ दिनों के बाद उन्होंने देखा कि कुछ भी बिना हुए, कुछ बिना किए उस फोटोग्राफिक प्लेट पर कुछ इफ़ेक्ट उन्हें दिखा, जिसके से उनको पता चला कि यूरेनियम में ज़रूर कुछ ऐसा है, कुछ ऐसा अदृश्य चीज़ है, अदृश्य किरणें ज़रूर निकलती हैं जिसकी वजह से फोटोग्राफिक प्लेट अफेक्टेड हुआ। ठीक है, तो उसके बाद उन्होंने उस पर अपना रिसर्च स्टार्ट किया। यानी आप क्या समझ गए कि Radioactivity एक एक्सीडेंटल एक्सपेरिमेंट था जिस किसके थ्रू हुआ, हेनरी बेकरल के थ्रू हुआ। ऐसे बहुत सारे केमिस्ट्री में आपको एक्सपेरिमेंट देखने को मिलेंगे जो एक्सपेरिमेंट जिसके लिए एक्सपेरिमेंट किया नहीं गया था, बशर्ते वो अकस्मात हुआ, है ना। तो ये चीज़ होता है। तो है देखिए यहाँ पे बस आप जानिए कि Radioactivity चीज़ क्या है। तो Radioactivity एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें एलिमेंट तत्व खुद स्वतः विखंडित होकर कुछ अदृश्य किरणों को उत्सर्जित करता है, यानी उससे कुछ अदृश्य किरणें निकलती हैं, तो उस प्रोसेस को रेडियो सक्रियता कहते हैं। प्रोसेस को रेडियो सक्रियता कहते हैं और उस एलिमेंट को रेडियो सक्रिय सक्रिय एलिमेंट कहते हैं। और आप उस जो अदृश्य किरणें निकलती हैं उससे अदृश्य इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि आप इसे खाली आंखों से नहीं देख पाएंगे। ऐसा नहीं कि रखा हुआ है और आप ऐसे ही देख लेंगे, वैसा नहीं है, इफेक्ट उसका देखा जाता है। तो अदृश्य किरणें इसलिए कहा जा रहा है यहाँ पे इसे अदृश्य किरणों को हम लोग क्या बोलते हैं, radioactive rays या रेडियो सक्रिय किरणें, या उसे स्टार्टिंग में जब पहली बार रेडियो एक्टिव शब्द इस्तेमाल किया गया था बेकरल के थ्रू, तो उस रेज को हम लोग बैकरल रेज के नाम से भी जानते हैं। यानी radioactive rays को हम लोग स्टार्टिंग में बैकरल रेज भी लिखते थे, वो भी लिख सकते हैं आप। लेकिन आज के समय में मॉडर्न केमिस्ट्री के अंदर radioactive rays ज़्यादा पॉपुलर है। बात आ गई समझ में? यानी तीन चीज़ें आपने जानी, क्या कि स्वतः विखंडन, खुद से विखंडित होता है और अदृश्य किरणें निकलती हैं तो उसे रेडियो सक्रियता कहते हैं, और जिस एलिमेंट से ऐसा होता है उसे रेडियो सक्रिय एलिमेंट कहते हैं। तो चलिए ये कहानी हो गई, तीन बातें आपने जान ली। अब है कि रेडियो सक्रियता की खोज, जो मैंने आपको पहले ही बता दिया खोज हुई कैसे। तो हुआ क्या, 1896 ईस्वी में, देखिए रेडियो सक्रियता की खोज से आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, इसलिए ध्यान से इसको पढ़िए और ज़रूरत पड़े तो इसे लिख भी सकते हैं आप। 1896 ईस्वी में फ्रांस के वैज्ञानिक हेनरी बेकरेल ने सर्वप्रथम रेडियो सक्रियता का पता लगाया, और वो किस पे पता लगा था, यूरेनियम पर। यानी आप ऐसे बोल सकते हैं कि पहला रेडियो सक्रिय एलिमेंट कौन सा है, यूरेनियम है। बात आई समझ में? ये भी आप बोल सकते हैं कि अगर कोई पूछता है कि पहला रेडियो सक्रिय एलिमेंट कौन सा था, तो वो क्या था, यूरेनियम था। उस यूरेनियम पे किसका रिसर्च हुआ था, हेनरी बेकरेल ने किया था 1896 में। यानी रेडियो सक्रियता के जन्मदाता कौन हुए, हेनरी बेकरेल साहब हुए। ध्यान रखिएगा, हेनरी बेकरेल ने ही रेडियो सक्रियता की खोज करी थी 1896 में। तो हुआ क्या कि जब किसी तरह का खोज होता है तो आपको भी पता है, जब किसी एक तरह का सामान मार्केट में आता है तो लोग उसके ऊपर different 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 brand का लोग डालना चालू कर देते हैं। तो उसी तरीके से जैसे रेडियो सक्रियता शब्द ने जन्म लिया तो बहुत सारे ऐसे केमिस्ट थे, साइंटिस्ट थे जो इसके पीछे पड़ गए कि आखिर रेडियो सक्रियता क्या यूरेनियम ही दिखा सकता है सिर्फ, कि उसके अलावे भी कोई एलिमेंट है, या फिर क्यों यूरेनियम रेडियो सक्रियता दिखाता है, क्यों रेडियो सक्रियता का प्रोसेस कुछ खास एलिमेंट दिखाते हैं और सारे एलिमेंट नहीं दिखाते। ऐसा नहीं है कि जितने एलिमेंट्स हैं आपके पीरियोडिक टेबल में सब के सब नहीं दिखाते हैं, कौन दिखाएगा कौन नहीं दिखाएगा ये सब तय करना था। तो इसके लिए क्या है कि आगे चलकर 1898 में मैडम क्यूरी तथा उनके पति पियरे क्यूरी, याद रखिएगा दोनों हस्बैंड वाइफ एक ही चीज़ पर रिसर्च कर रहे थे। मैडम क्यूरी तथा उनके पति पी पियरे क्यूरी ने कहा कि यूरेनियम और उनके यौगिकों से बैकरल किरणों का निकलना एक परमाणु जनित क्रिया है, जिसे मैंने अंडरलाइन किया है। वो सारी बातें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
परमाणु जनित क्रिया है। यह विशिष्ट गुण यूरेनियम के रासायनिक स्थिति या भौतिक अवस्था पर निर्भर नहीं करता है। यानी ये जो खास गुण है यूरेनियम से जो अदृश्य किरणें निकलती हैं वो यूरेनियम के फिजिकल स्टेट या केमिकल प्रोसेस पर डिपेंड नहीं करता है। बात आ रही समझ में? यानी आप उसके फिजिकल स्टेट में अगर चेंज ला देते हैं, फिजिकल स्टेट चेंज लाने का मतलब क्या, टेम्परेचर बढ़ा दीजिए, प्रेशर बढ़ा दीजिए, ठीक है, और केमिकल चेंज करते हैं तो भी उसके विखंडन में कोई कोई तो भी उसके विखंडन में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, वो एज it is विखंडन करता रहता है। तो ये देखा गया कि यूरेनियम के रासायनिक और भौतिक अवस्था में चेंज लाने के बाद भी विखंडन हो ही रहा था। तो इससे पता चला कि ये जो रेडियो सक्रिय विखंडन है ये एक परमाणु जनित यानी न्यूक्लियर प्रोसेस है जिसमें न्यूक्लियस भाग लेता है, न्यूक्लियस और बाइटल का इसमें कोई काम नहीं है, न्यूक्लियस पार्टिसिपेट करता है किसमें, रेडियो सक्रिय एक्टिविटी में, ठीक है। न्यूक्लियस, न्यूक्लियस में क्या होता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो यहाँ से आप एक चीज़ क्लियर समझ सकते हैं कि न्यूक्लियस में ही कुछ ऐसी बातें हैं जिसके कारण रेडियो विखंडन होता है, रेडियो सक्रियता होता है। तो आपके लिए इम्पोर्टेंट हो गया क्या कॉम्पिटिटिव लेवल के लिए कि परमाणु जनित क्रिया है, या मैं आगे आपको लिख के दूंगी कि radioactivity kya h, एक न्यूक्लियर प्रोसेस है, इसमें न्यूक्लियस इन्वॉल्व होता है, न्यूक्लियर प्रोसेस है। ओके, बात आ गई समझ में? तो देखिए ये आपको बताया 1898 में मैडम क्यूरी और पियरे क्यूरी ने। फिर आगे चलकर 1898 में ही मैडम क्यूरी और स्मिडट ने बताया कि थोरियम धातु के तत्व में भी radioactivity पाई जाती है, थोरियम में भी radioactivity का गुण पाया जाता है। ये 1898 में किसने बताया, मैडम क्यूरी और स्मिडट। देखिए यहाँ पे जो मैं हिस्टोरिकल टाइप से पढ़ा रही हूँ आपको, हिस्ट्री की तरह ईस्वी और नाम को बार बार रिपीट करके, तो टाइम को आगे बढ़ाने के लिए नहीं, यहाँ पे ये ज़रूरी हो जाता है कि आप जानें, नाम पूछा जाता है कभी-कभी कि थोरियम का खोज किसने किया, तो आप क्या करेंगे, मैडम क्यूरी और प्योरे पियरे क्यूरी मार देंगे कि हस्बैंड वाइफ दोनों ने मिलके करा। नहीं, ऐसा नहीं था। मैडम क्यूरी और स्मिडट ने बताया था कि थोरियम धातु के तत्व में भी रेडिएशन radioactivity पाई जाती है। तो नाम भी याद रखना ज़रूरी है कॉम्पिटिटिव लेवल के लिए। अब देखिए मैडम क्यूरी और पियरे क्यूरी ने क्या बताया, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़। देखिए जैसे यूरेनियम है, तो यूरेनियम तो है ही रेडियो एक्टिव, लेकिन मैडम क्यूरी और पियरे क्यूरी ने ये सोचा कि क्या सिर्फ यूरेनियम ही दिखाता है ऐसा, कि उसका मिनरल्स, उसका जो खनिज है उसमें भी ये गुण है। तो पाया गया कि जो यूरेनियम का खनिज है पिच ब्लेंड UO2, ठीक है, उसमें इससे भी चार गुना अधिक radioactivity का गुण है। किससे? यूरेनियम से। यूरेनियम से भी अधिक रेडियो एक्टिव कौन है? उसका खनिज, ठीक है। तो ये चीज़ क्लियर हुआ कि उसके खनिज में ज़्यादा radioactivity गुण है। तो उसी पिंच ब्लेंड से मैडम क्यूरी और पियरे क्यूरी ने बहुत मेहनत की, बहुत घातक अनुसंधान था ये, क्योंकि जो रेडिएशन निकलता है, जो अदृश्य किरणें निकलती हैं ना, आप पढ़ेंगे आगे, वो कितना हार्मफुल होता है हम लोगों के लिए, ये आप जानेंगे। उन लोगों के लिए ये घातक भी हुआ, अवार्ड विनिंग भी था ये, लेकिन बाद में चल के उन लोगों को इस रेडिएशन की वजह से प्रॉब्लम भी हुआ था, ठीक है। तो खैर वो तो स्टोरी है। तो वहाँ पे क्या है कि आप देखिए, तो पिंच ब्लेड से उन्होंने एक नया एलिमेंट बनाया, एक नया बहुत ज़्यादा रेडियो एक्टिव नेचर का, जिसका नाम है रेडियम। उसे नाम दिया गया रेडियम। आप लोगों ने सुना हुआ है रेडियम, जो रात में भी चमकता है। आप अपने घर में सजाने के लिए रेडियम का इस्तेमाल करते हैं, तो वो तो मतलब उसका समझिए कि अपभ्रंश है, मतलब आप सही का रेडियम नहीं देख पाएंगे, इसलिए क्योंकि उससे जो रेडिएशन होता है वो बहुत नुकसानदेह होता है। तो ये जानिए कि रेडी रेडियम बना कहाँ से है, पिंच ब्लेंड से बनाया है रेडियम को किसने, मैडम क्यूरी और पियरे क्यूरी ने, दोनों ने मिलकर। उसे मैं यहाँ लिख देती हूँ, आप भी उसे नोट डाउन कर लीजिएगा। तो ये देखिए 1902 ईस्वी में मैडम क्यूरी और पियरे क्यूरी ने बताया कि यूरेनियम से चार गुना अधिक रेडियो सक्रियता उसके खनिज पिच ब्लेंड UO2 में पाई जाती है। और 1903 में दोनों ने मिलकर पिच ब्लेड से ही एक अत्यधिक रेडियो सक्रिय तत्व रेडियम की खोज की। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। रेडियम के खोज करता थे मैडम क्यूरी और पियरे क्यूरी। बात आ गई समझ में आपके। अब देखिए यहाँ पे अब हम लोग क्या जानेंगे कि रेडियो सक्रियता आखिर दिखाया क्यों जाता है, रेडियो सक्रियता होता क्यों है, ठीक है। ये मैंने आपको बोला कि रेडियो सक्रियता जो है एक न्यूक्लियर प्रोसेस है, न्यूक्लियस उसमें पार्टिसिपेट करता है। तो जानिए आप कि इसलिए क्योंकि जिस किसी एलिमेंट का परमाणु का न्यूक्लियस अस्थायी होगा वो इसमें भाग लेगा, यानी radioactivity शो करेगा। अस्थायी यानी कि स्टेबल नहीं होगा, इनस्टेबल होगा, वो अनस्टेबल होगा। अनस्टेबिलिटी को स्टेबिलिटी में कन्वर्ट करने के लिए वो विखंडन करता है, यानी कोई भी अस्थायी न्यूक्लियस तब तक विखंडन करता है। आप यही समझिए, न्यूक्लियस से होता है काम, न्यूट्रॉन प्रोटॉन पे काम होता है। यहाँ इलेक्ट्रॉन का कोई लोचा नहीं है, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन से होता है, न्यूक्लियस से होता है। तो न्यूक्लियस तब तक विखंडित होता रहेगा, तब तक अपने से अदृश्य किरणों को निकालता रहेगा जब तक कि वो किसी अस्थाई में कन्वर्ट नहीं हो जाए, यानी ऐसे एलिमेंट में कन्वर्ट ना हो जाए जिस जब तक कि जिसका नाभिक अस्थाई होता है। बात आ गई समझ में? देखिए ये इन सब चीज़ों को, ये थियोरेटिकल चीज़ है, ये थ्योरी से ही आप समझ सकते हैं, सुनकर ही समझ सकते हैं, इसमें कोई मैथमेटिकल टर्म है नहीं। मैथमेटिकल टर्म आएगा जब, वो आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा, अच्छा लगेगा जानने में, लेकिन जानिए ये सबसे क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो आपने क्या जाना कि अस्थायी नाभिक भाग लेता है और वैसा नाभिक भाग लेता है जिसमें न्यूट्रॉन की संख्या प्रोटॉन की संख्या से बहुत ज़्यादा होती है। बस आपको इतना ध्यान रखना है। न्यूट्रॉन की संख्या, आप जनरली आपने देखा होगा कि न्यूट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या अप्रॉक्सीमेटली सेम होता है न्यूक्लियस के अंदर। बात आ रही समझ? जैसे कैसे सोडियम का ग्यारह और तेईस होता है, तो आप कैसे करते हैं कि सोडियम में प्रोटॉन ग्यारह है और न्यूट्रॉन निकालने के लिए ट्वेंटी थ्री में से इलेवन माइनस करेंगे आप तो कितना आ जाएगा आपका, ट्वेल्व आ जाएगा। तो आप क्या देख रहे हैं कि प्रोटॉन ग्यारह और न्यूट्रॉन ट्वेल्व, तो बहुत ज़्यादा का डिफरेंस नहीं है। लेकिन जिस केस में न्यूट्रॉन की मात्रा प्रोटॉन से बहुत ज़्यादा होगी तो वैसे कंडीशन में वो नाभिक अस्थायी हो जाता है, और वो जब नाभिक अस्थायी होता है तो वो विखंडन में पार्टिसिपेट करता है। तो आप देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ कि यूरेनियम का क्या होता है। यूरेनियम 92 238 होता है, तो उसमें आप देखिए निकाल के देखिए, रेडियो सक्रिय तत्व के नाभिक अस्थायी होते हैं। ऐसे परमाणु के नाभिक में न्यूट्रॉनों की संख्या अत्यधिक होती है। जो अंडरलाइन किया गया है उसे आप अंडरलाइन करेंगे कि न्यूट्रॉनों की संख्या क्या होती है, ऐसे में अत्यधिक होती है। तो देखिए यहाँ पे मैंने दिखाया है कि यूरेनियम जो है, आपने जाना कि यूरेनियम पहला रेडियो सक्रिय एलिमेंट है, तो यूरेनियम का होता है नाइन्टी टू टू थर्टी एट। और ये पता है आप लोग को कि नीचे जो होता है वो प्रोटॉन के संख्या को या परमाणु संख्या को दर्शाता है, है ना, प्रोटॉन की संख्या या परमाणु संख्या। तो देखिए P equal to ninety two equal to Z, ठीक है। और ऊपर क्या होता है, परमाणु भार होता है ना, परमाणु भार। तो परमाणु भार कितना हो गया, टू थर्टी एट हो गया। तो नाइट्रो न्यूट्रॉन निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं, ए माइनस जेड करते हैं, तो two thirty eight minus ninety two, तो ये कितना आ गया आपका, वन फोर्टी सिक्स आ गया।
ठीक है, 146 आ गया आपका। तो देखिए प्रोटॉन का संख्या 92 है और एन कितना है, 146 है। तो ये क्या है डिफरेंस आप निकाल के देखेंगे तो बहुत ज़्यादा का डिफरेंस है। न्यूट्रॉन बहुत ज़्यादा है प्रोटॉन की अपेक्षा, है ना, कहाँ प्रोटॉन 92 और ये 146। तो इस तरीके से क्या है, न्यूट्रॉन की मात्रा अधिक है तो वो क्या होता है, पार्टिसिपेट करता है किसमें, रेडियो सक्रियता में, ठीक है ना। तो इस तरीके से आज हम लोगों ने जाना है कि radioactivity kya h, कैसे शो किया जाता है, कब किसका खोज हुआ, कैसे खोज हुआ, ये सब जाना। अब अगले क्लास में हम लोग types of radioactivity, radioactivity rays के बारे में जानेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें और लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलेंगे हम लोग अब नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye, thank you, take care, have a nice day.